वो फ़ौरन घर की तरफ भागी और उसने ऐसा ही किया जैसा उसके शौहर ने उससे कहा था। खाने के लिए उसने बादामों की एक थैली उठा ली और पीने के लिए पानी एक छोटे से मुश्कीज़े में भर लिया। उसके बाद उसने घर के बैरूनी दरवाजे को ताला लगाया और वापस चल पड़ी। अभी दो कदम ही उठाए थे कि सोचा, शौहर शायद फिर उस पर एतबार न करे कि ताला लगाए बगैर ही आ गई हूँ, इसलिए मुझे सबूत अपने साथ लेकर जाना चाहिए। ये सोचकर उसने जोर लगाया और पूरा दरवाज़ा ही उखाड़ कर सर पर रख लिया और वापस शौहर की तरफ चल पड़ी। जब वो वापस वहां पहुंची तो शौहर दरवाज़ा उसके सिर पर देखकर हैरान रह गया और पूछा, आए अक्लमंद औरत, ये क्या है? बीवी चहक कर बोली, तुम मुझे बेवकूफ़ समझते हो ना, मगर देखो मैं कितनी अक्लमंद हूँ। मुझे इल्म था कि तुम मेरी बात का यकीन नहीं करोगे, उसलिए मैं पूरा दरवाज़ा ही साथ ले आई हूँ। अब खुद देख लो मैंने उसमें ताला लगाया है या नहीं। अरे अरे अरे, तुम तो पूरा दरवाज़ा ही उखाड़ लाएं, अब तो हर कोई आसानी से घर में घुस जाएगा। किसान लाल पीला होकर बोला, ओरे कोई कैसे घुस जाएगा, दरवाज़ा तो मेरे पास है, फिर कोई कैसे घर में दाखिल हो सकता है? बीवी आंखें घुमाकर बोली तो शौहर ने मज़ीद बहस से जान छुड़ाना ही मुनासिब ख्याल किया और कहा, वाकई तुम अहमक नहीं बल्कि बहुत अक्लमंद हो। ये दरवाज़ा चूँकि तुम लेकर आई हो, इसलिए अब तुम ही उसे अपने सिर पर उठाओ। ये कहकर वो आगे चल पड़ा। चारूना चार बीवी ने वो दरवाज़ा दोबारा अपने सर पर लाद लिया। बादामों वाली थैली और पानी का मशकीज़ा भी उसने दरवाजे के साथ बांध रखा था, जिसकी वजह से वज़न बहुत ज़्यादा हो गया था। चलते चलते वो दोनों जंगल में दाखिल हो गए। चोर तो अभी तक मिले न थे और रात का अंधेरा भी छाने लगा था। जब तारीकी ज़्यादा हो गई तो उन्होंने बरगद के एक घने दरख्त पर रात गुजारने का फैसला किया। अभी वो बरगद की घनी शाखों में छिपकर बैठे ही थे कि चोर भी वहां हो गए। वो बहुत थके हुए नजर आ रहे थे। वो आखिर इसी बरगद के दरख्त के नीचे बैठ गए और बातें करने लगे कि आज कैसे एक औरत को बेवकूफ़ बनाकर सोने के सिक्के हथिया लिए। थोड़ी देर बातें करने के बाद दोनों चोर रात गुजारने के लिए आग जलाने की कोशिश करने लगे। किसान ने कुछ सोचकर दरख्त की शाखों पर लगे हुए फल तोड़े और ताक ताक कर इन दोनों के सरों पर निशाने लगाने लगा। वो दोनों उस अफ्ताद से बुरी तरह घबरा गए और एक दूसरे से कहने लगे, हवा या आंधी तो है नहीं, फिर ये फल कहाँ से और कैसे गिर रहे हैं? किसान की बीवी दरवाज़ा अपने कंधे पर उठाए उठाए काफ़ी थक चुकी थी। उसने सोचा कि दरवाजे के साथ बंधा पानी का मशकीज़ा इसके वज़न में इजाफा कर रहा है।
उसने शोहर से कहा, वज़न ज़्यादा हो गया है, इसलिए मैं मुश्कीज़ा का पानी नीचे फेंक रही हूँ। ये कहते हुए उसने पानी नीचे उंडेल दिया। जब वो पानी नीचे बैठे चौरों के सर पर बरसा तो एक चला उठा। अरे, आंधी के बाद तो अब बारिश भी हो गई है। अगले ही लम्हे बीवी ने महसूस किया कि पानी नीचे उंडेलने के बावजूद दरवाज़ा तो अभी तक वैसा ही वज़नी है, तो वो फिर शौहर से कहने लगी, अब मैं बादाम भी नीचे फेंक रही हूँ, अब मैं उनका बोझ मज़ीद बर्दाश्त नहीं कर सकती। फिर उससे पहले कि शौहर कोई जवाब देता, उसने बादामों से भरी पूरी थैली नीचे उलट दी। जो नहीं वो सारे बादाम नीचे बैठे चौरों के सर पर बरसे तो वो चीख उठे, अरे अब तो ओले भी बरसना शुरू हो गए हैं, चलो कहीं और भाग चलें। पानी और बादाम नीचे फेंकने के बावजूद भी जब दरवाजे का वज़न कम न हुआ तो वो सुझ गई कि खुद दरवाज़ा ही बहुत वज़नी है। दरवाज़ा अब उससे संभाला नहीं जा रहा था, वो उसके हाथ से फिसलने लगा था। वो शवाहर से कहने लगी, लो जी, अब दरवाज़ा भी चला। ये कहते हुए उसने दरवाज़ा छोड़ दिया जो सीधा जाकर चौरों के ऊपर गिरा। अरे मर गए। वो एक साथ चलाए और फिर ये देखे बगैर कि क्या चीज़ सर पर गिरी है, सर पर पाँव रखकर भागे और कहते जा रहे थे, पहले आंधी आई, फिर बारिश हुई, फिर ओले बरसे और अब तो आसमान ही सिर पर आ पड़ा है। भागते हुए चोर अपना सारा सामान वहीं छोड़ गए। आन को भागता देखकर किसान और उसकी बीवी दरख्त से नीचे उतर आए। चोरों के सामान से उनको अपने सोने के सारे सिक्के वापस मिल गए। उन्होंने चोरों का सारा सामान उठाया और घर की तरफ वापस चल पड़े।
वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक ही सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।